Hi guys, good afternoon. कैसे हो आप लोग सब? I hope आप सब एकदम फर्स्ट क्लास बढ़िया मजे में होंगे, राइट? सो दोस्तों, कुछ ही दिनों पहले अपन ने audit committee and corporate governance उसके जो भी अमेंडमेंट्स थे वो हम लोग ने कवर किए। आज हम लोग और एक चैप्टर हम लोग CA FINAL का लेके आए हैं आपके सामने, जिसका नाम है Peer Review. बच्चों, Peer Review में भी कुछ अमेंडमेंट्स आए हैं जो अपने May 21 and Onwards अटेम्प्ट के लिए एप्लीकेबल है। तो यस मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, आज हम लोग क्या करेंगे, उस Peer Review के अमेंडमेंट्स को देखेंगे। बट फिर मैंने सोचा कि इसमें सिर्फ अमेंडमेंट्स ही क्या पढ़ाना, मतलब वो चैप्टर है कितना छोटा सा तो चैप्टर है, वो क्या ही है उसके अंदर। तो फिर मैंने सोचा कि चलो यार अपन क्या कर लेते हैं, पूरा का पूरा Peer Review इस चैप्टर को हम लोग क्या कर लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं, है ना। तो लेट्स रॉक गाइस, चलिए शुरू करते हैं अपना सेकंड चैप्टर जो अमेंडमेंट की सीरीज में हम लोग लेके आ रहे हैं, वो है कौन सा दोस्तों, Peer Review. चलो लेट्स स्टार्ट। सो दोस्तों, जब हम लोग Peer Review की बात करते हैं, एवरीबॉडी now need to एकदम अच्छे से कॉन्सेंट्रेट करो, बहुत ही एकदम प्यार मोहब्बत से इसको समझो। बहुत ही आसान सा इजी चैप्टर है और पक्की बात है इसके अंदर से क्वेश्चन आएगा आएगा, है ना। सो जब बच्चों मैं बात करता हूं यहां पे, everybody need to concentrate and focus now. बच्चों जब अपन बात करते हैं किसके बारे में, अपन बात करते हैं Peer Review की। एकदम आराम से ध्यान से आप समझिएगा, Peer Review की जब बात करते हैं, सो पीयर मतलब क्या होता है। पीयर की जब बात करते हैं तो हम कहते हैं a person of similar standing, a person of similar standing मतलब इसको अपन कहते हैं क्या, पीयर। मतलब अपने लेवल का जो व्यक्ति है ना दोस्त, अपने लेवल का जो व्यक्ति है उस व्यक्ति को अपन क्या कहते हैं, उस व्यक्ति को अपन कहते हैं पीयर। सो पीयर मतलब कौन हुआ दोस्तों, a person of similar standing. And जब अपन बात करते हैं about what, review, so review मतलब क्या है, आप समझने की कोशिश करो। रिव्यू मतलब रिव्यू, व्यू मतलब देखना, रिव्यू मतलब दोबारा देखना। सो, इसको अपन क्या कहते हैं, रिव्यू मतलब अपन कहते हैं it is what, re examination, re examination बराबर, या रेट्रोस्पेक्टिव, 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 ठीक है ना, retrospective evaluation. So my dear friends, when we talk about review, so what do we mean by this? So review मतलब दोबारा से उसे चेक करो, या तो जो ऑलरेडी हो चुका है उसको दोबारा से इवैल्यूएट करो। सो, जब हम दोनों चीजों को कंबाइन करते हैं ना, जब हम इन दोनों चीजों को कंबाइन करते हैं Peer Review, तो आप, आप समझने की कोशिश कीजिए Peer Review मतलब क्या है कि ये एक रेगुलेटरी मैकेनिज्म है जो आईसीएआई लेके आया है, जो एक रेगुलेटरी मैकेनिज्म है कि जैसे अब एक सीए ही सीए का peer, a person of similar standing. So ये एक जो क्या है, एक सीए सीए का काम काज उसने बराबर से किया है या नहीं किया है उसको देखना बराबर is nothing but called as what, peer review. So it is what a regulatory mechanism, बराबर, it is what a regulatory mechanism किसके लिए, to monitor the performances of the professionals. किसके लिए है वो, टू मॉनिटर, ध्यान देते जाना एकदम मस्त सिंपल है, to monitor the performances, to monitor the performances of professionals. तो आप और हम जैसे जो प्रोफेशनल्स है ना दोस्तों, आप और हम जैसे जो प्रोफेशनल्स है उनके परफॉर्मेंस को मॉनिटर करने के लिए जो रेगुलेटरी मैकेनिज्म आईसीएआई ने लगाया है उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, उसे हम लोग कहते हैं Peer Review। देखो सिंपल सी बात है, हम लोग कौन है, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं। हम लोग क्या करते हैं, सर्विस प्रोवाइड करते हैं, सर्विस प्रोवाइड करते हैं और हम लोग क्या करते हैं, उस सर्विस से हम एम करते हैं कि जो यूजर्स है बराबर उनका कॉन्फिडेंस क्या हो, एनहांस हो, उन्हें फाइनेंशियल डिसीजंस लेने में क्या हो, मदद हो। तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर अपने काम के ऊपर कोई व्यक्ति भरोसा रख रहा है, उसके बेसिस पे उसका फाइनेंशियल डिसीजन ले रहा है, तो भाई उसका परफॉर्मेंस, उसकी क्वालिटी बहुत जोरदार होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? सिंपल सी बातें होनी चाहिए। तो इसीलिए आईसीएआई ने क्या किया, एक रेगुलेटरी मैकेनिज्म, मतलब रेगुलेटरी मतलब क्या, बाय लॉ, कानून के हिसाब से क्या कहा कि उन्होंने कहा कि भाई साहब आपके जो प्रोफेशनल्स है उनका काम काज चेक करना चाहिए, इसीलिए हम लोग एक कॉन्सेप्ट लेके आए जिसका नाम क्या है, Peer Review। एकदम सिंपल सी बात है, बराबर है एकदम, यस। सो सर ये Peer Review जो हम लोग बात कर रहे हैं, monitor the performances of the professional, तो सर ये कैसे होता है, किसका होता है, क्या होता है, तो आप बच्चों समझने की कोशिश करना। यहाँ पे क्या होता है ना, एक हमारे पास है एक प्रैक्टिस यूनिट, बराबर, कौन है दोस्तों, प्रैक्टिस यूनिट। फिर उसके बाद है आईसीएआई का Peer Review Board। आप ध्यान देते जाना, आईसीएआई का एक कौन सा बोर्ड है दोस्तों, Peer Review Board, ठीक है। और इस बोर्ड पे एम्पैनल्ड है कुछ क्या, रिव्यूअर्स। सो ये रिव्यूअर्स जो है अल्टीमेटली Peer Review कौन करते हैं, ये रिव्यूअर्स किसका करते हैं, ये करते हैं किसका, प्रैक्टिसिंग यूनिट का। बट ये किसके द्वारा होता है, तो ये होता है with the help of what, Peer Review Board. So ये जो प्रैक्टिसिंग यूनिट्स है, आप समझो बात को, ये जो प्रैक्टिसिंग यूनिट है उनके पीयर रिव्यूज होते हैं and which is carried out by reviewer. तो हम लोग पूरा एक एक चीजें देखेंगे कि अब अपने को पूरे चैप्टर को, जैसे अभी मैंने आपसे ये कहा, यहाँ पे लिखा मैंने, सो अपना ये पूरा चैप्टर जो है ना, ये पूरा तीन हिस्सों में डिवाइड होता है कि सबसे पहले कौन से प्रैक्टिस यूनिट्स का होता है, फिर Peer Review Board में कौन-कौन होता है, वो क्या करते हैं, किस तरीके से करते हैं। एंड थर्ड, रिव्यूअर कौन है, वो रिव्यूअर किस तरीके से काम करता है। तो भाई सिंपल सी बात है, अपना जो पूरा पूरा कामकाज है यही तीन हिस्सों में क्या हो जाता है, यही तीन हिस्सों में बटा जाता है। एकदम सिंपल सी बात है। सो दोस्तों, अपने को यही तीन चीजें आराम से प्यार से पढ़ना है। कोई दिक्कत है आपको यहाँ पे? बिल्कुल भी नहीं सर, क्या दिक्कत होगी हमें। सो आइए दोस्तों, अपन क्या देखते हैं कि सबसे पहले यहाँ पे पीयर मतलब a person of similar standing, review मतलब री एग्जामिनेशन और रेट्रोस्पेक्टिव इवैल्यूएशन। Peer Review मतलब क्या कहते हैं, it is what a regulatory mechanism for monitoring the performances of the professional, बराबर। सो रिव्यू किसका होता है, it is of the practising unit of a practice unit would be carried out by the reviewer. और ये ऑब्वियसली ये एम्पैनल्ड होता है with the on the maintained by the Peer Review Board. So ये बोर्ड कौन सा है, Peer Review Board. एकदम सिंपल सी बात है, कोई टेंशन नहीं है। आई बात समझ में? अब यहाँ पे अपन जो देखते हैं ना प्रैक्टिस यूनिट्स, सो ये जो प्रैक्टिस यूनिट्स होते हैं, आप समझने की कोशिश करो ये कौन से होते हैं जो बेसिकली मतलब जो अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट्स जो होते हैं ना, जो, अ, प्रैक्टिस करते हैं, तो उन्हें अपन कहते हैं प्रैक्टिस यूनिट। बट मोस्टली ये जो अश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड करता है ना, जो ये अश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड करता है ना, वो इसके अंदर कवर किया जाता है। क्योंकि ऑब्वियसली हम लोग पहले यही कह रहे हैं ना कि, अ, इससे क्या होता है कि लोग डिसीजंस लेते हैं, अपने फाइनेंशियल डिसीजंस है, उन्हें चाहिए कि बराबर, अ, क्वालिटी से काम हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो इसीलिए अश्योरेंस सर्विसेज जो प्रैक्टिस यूनिट प्रोवाइड करता है उनका Peer Review होता है। Anyone any query till here? पक्की बात है एकदम। चलो, सो अब सवाल ये आता है कि सर अब हमको समझ में आ गया है कि Peer Review, पीयर मतलब a person of similar standing, review मतलब री एग्जामिनेशन, रेट्रोस्पेक्टिव इवैल्यूएशन। सर हमें ये भी पता चल गया है कि it is what a regulatory mechanism to monitor the performances. But sir अब सवाल ये है कि सर आखिरकार ये जो Peer Review है सर इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? Sir why are we doing this और carrying out this Peer Review? Sir इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका पर्पस क्या है? सर हमें समझ में आ गया है कि ये जो है ना परफॉर्मेंसेस ऑफ प्रोफेशनल्स को देखना है, री एग्जामिनेशन करना है, रेट्रोस्पेक्टिव इवैल्यूएशन करना है। Sir understood, everything is clear sir, but ऐसा आखिर क्यों, why, why sir, why, what is the objective of Peer Review? So यहां पे आप समझने की कोशिश करिए दोस्तों, इसका जो ऑब्जेक्टिव है ना एकदम सिंपल है, एकदम सिंपल है। फर्स्ट पॉइंट क्या कहता है, to comply with, to comply with professional, ethical and technical standards. To comply with what? Professional, ethical and technical standards. इसको अपने को क्या करना है, पूरा करना है। एंड प्लस दूसरा क्या कहता है कि there should be what, proper systems in place, proper systems in place होना चाहिए, इंक्लूडिंग डॉक्यूमेंटेशन, बराबर, proper systems for quality assurance services. मतलब आप समझने की कोशिश कीजिए, मैं जो बोल रहा हूं एकदम अच्छे से फोकस कीजिए। पीयर रिव्यू आके क्या देखेगा आप समझने की कोशिश कीजिएगा। सिंपल सी बात है कि जो भी प्रैक्टिसिंग यूनिट है ना दोस्त, वो प्रैक्टिसिंग यूनिट, आप समझ रहे हैं ना मेरी बात को, जो भी प्रैक्टिसिंग यूनिट है वो प्रैक्टिसिंग यूनिट, वो practising unit professional, ethical and technical standards को फॉलो करता है क्या नहीं करता। अब आप ये पूछेंगे कि sir professional, ethical, technical standards ये क्या है? तो भाई साहब accounting standards given by ICAI, accounting standards under section 133, Ind AS under section 133, financial reporting frameworks, ये जो सारे सारे जो है ना एंगेजमेंट स्टैंडर्ड्स है, स्टेटमेंट्स है, तो ये सारे के सारी चीजें है ना, इसे हम लोग क्या कहते हैं, professional, ethical and technical standards. तो जब भी कोई प्रैक्टिस यूनिट कोई भी अश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड करता है दोस्त, सो उन्होंने क्या एम करना चाहिए, that they should comply with professional, ethical and technical standards. तो पीयर रिव्यूअर आके यही देखेगा भाई कि जब तुम काम कर रहे हो, जब तुम कोई अश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो, उस घड़ी उस समय क्या आप उन प्रोफेशनल, एथिकल और टेक्निकल स्टैंडर्ड्स को पूरा कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। एकदम सिंपल सी बात है। यस सर, कोई टेंशन नहीं है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। साथ ही साथ आप एक अश्योरेंस सर्विस दे रहे हो, अब सिर्फ वो अश्योरेंस सर्विस देके मतलब नहीं है। हमने क्या कहा था कि आपके इस काम के ऊपर लोग डिसीजंस लेते हैं, तो इसीलिए आपका जो वो अश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो उसमें क्वालिटी होना बहुत जरूरी है। तो इसीलिए there should be peer reviewer आएगा और देखेगा कि क्या वहां पे proper systems in place including documentation, including documentation है या नहीं है, उसको अपने को चेक करना है। आप, आपको समझ में आया? This should demonstrate, ये दिखना चाहिए कि what is the quality of your assurance services, कि भाई क्या क्वालिटी ऑफ सर्विस प्रोवाइड किया है, ये प्रूव होना चाहिए आपके उस काम से। और वही चेक करने के लिए कौन आता है, पीयर रिव्यूअर। I hope आपको यहां तक समझ में आया होगा। तो इसका मतलब आप ये सोचेंगे कि सर जी ये पीयर रिव्यू जो है ना सर, ये क्या अपनी गलतियां निकालने आ रहा है क्या? सर मैं भी तो सीए हूं सर, मेरी कोई इज्जत है क्या नहीं सर? ऐसे वो कोई भी आएगा मेरी इज्जत उतारेगा क्या सर? ना बेटा, Peer review is not to find out deficiencies, always remember. It is just to improve the quality of service. दोनों में डिफरेंस है, आप समझो। वो आपकी गलतियां दिखाने नहीं आया है साहब, वो आपकी गलतियां दिखाने नहीं आया है। वो यहां पे किस लिए है? जो आप में डेफिशिएंसीज है, जो आप में कमतरताएं हैं, उन्हें आप कैसे दूर कर सकते हो वो बताने आया है। वो आपको रिकमेंडेशंस देंगे इंप्रूवमेंट के लिए। सो, आप समझो it is not a fault finding approach. आपकी गलतियां ढूंढने के लिए उन्हें इंटरेस्ट नहीं है, उनको क्या चाहिए, बस आप आपकी जो सर्विसेज है उन्हें इंप्रूव कीजिएगा और उस इंप्रूवमेंट के लिए वो आपको रिकमेंडेशंस भी देंगे। क्लियर है? सो कंक्लूजन में क्या कहते हैं कि आपने कहीं पे भी उन प्रोफेशनल एथिकल टेक्निकल स्टैंडर्ड्स में, क्वालिटी एश्योरेंस सर्विसेज में अगर आपका कहीं नॉन कंप्लायंस होगा तो वो बस आपको बताएंगे, आइडेंटिफाई करके देंगे कि भाई साहब यहां यहां गलतियां हो रही है, इसको ठीक करो, हम आपको रिकमेंडेशंस दे रहे हैं। भाई सिंपल है एकदम। आई बात समझ में आपको? So this is what is we say is peer review. It is not to find out deficiencies. देखो यहां पे हम लोग क्या कहते हैं, the examination, sorry, objectives of peer review, objectives of peer review. The main objective of peer review is to ensure that in carrying out assurance service assignments, the members of the institute, number one, क्या कहते हैं, okay, comply with professional, वो पेट ऐसे ध्यान में रहेगा, इसके लिए मैं ऐसा बोलता हूं professional, ethical and technical standards as applicable, including other regulatory requirements, and thereto also have proper systems in place, including documentation to demonstrate the quality of the assurance services. की जो आप assurance services provide कर रहे हो वो assurance services कैसे होनी चाहिए आपकी, एकदम जोरदार होनी चाहिए, एकदम माहौल बनना चाहिए। आई बात समझ में? सो, यहां पे आप देखो, it is not to find out deficiencies, they are expected to recommend the measures, that's it, that's it, और कुछ भी नहीं है भाई, तुम्हारे भले के लिए कर रहे हैं। तुम इसको ऐसे है ना सब ये मत समझो कि यार हमारे लिए ये टॉर्चर है, बराबर, the institute will taking is taking a hostile approach towards, ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, समझ में आई बात आपको यहां तक? सो देखो ये जो हाफ पेज वन पेज जो भी था ये इतना ही है यहाँ पे। Peer review, Peer review क्या होता है बच्चों कि पीयर मतलब a person of similar standing, review मतलब अपन क्या कहते हैं कि बाबा it is a re examination और रेट्रोस्पेक्टिव इवैल्यूएशन, बराबर। ये रेगुलेटरी मैकेनिज्म है, एक रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट है, एकदम सिंपल सी बात है। ये क्यों कराया जाता है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या क्या है? सो सिंपल सी बात है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है दोस्तों? नंबर वन, हम लोग क्या करेंगे, इसका ऑब्जेक्टिव है to comply with professional ethical and technical standards. And number two, हम लोग क्या कहेंगे बच्चों कि बाबा क्वालिटी एश्योरेंस सर्विसेज जो आप दे रहे हो उसका प्रॉपर क्वालिटी होना चाहिए, जो सॉरी जो एश्योरेंस सर्विसेज आप दे रहे हो उसमें क्या होना चाहिए, प्रॉपर क्वालिटी होनी चाहिए। परफेक्ट है एकदम, यस। अब इसके साथ साथ अपन आगे बढ़ते हैं। अब यहां तक आपको समझ में आ गया, इसमें कोई दिक्कत है आपको? नहीं सर। अब क्या होता है भाई, सिंपल सी बात है, अब आपको है ना, अब फोकस कीजिएगा, अब फोकस कीजिएगा, आपको ये ऑब्जेक्टिव अचीव करना है, आपको ये ऑब्जेक्टिव अचीव करना है। हाँ सर, हमको ऑब्जेक्टिव अचीव करना है। तो इस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए आप क्या-क्या कवर कराओगे?
आप समझ रहे हैं बात को? अगर आपका ये ऑब्जेक्टिव है, इस ऑब्जेक्टिव को यदि आपको अचीव करना है, so what will be included in the scope, बराबर के नहीं? तो अब क्या होगा, ये सारी बातें अचीव करने के लिए point number one, point number one, everybody concentrate. So point number one, हम लोग क्या देखेंगे कि जो भी आपके अश्योरेंस एंगेजमेंट रिकॉर्ड्स हैं, बराबर, जो भी आपके अश्योरेंस एंगेजमेंट रिकॉर्ड्स हैं, हम उन सारे रिकॉर्ड्स को देखेंगे सर। देखो अपना फोकस क्या है, आपने एकदम अच्छे से ध्यान से समझना है इसको और इसको अग्री भी करना है। भाई हमें चाहिए कि प्रॉपर सिस्टम होना चाहिए, किसके लिए? Proper quality of what assurance services. हमें क्या चाहिए? क्वालिटी ऑफ अश्योरेंस सर्विसेज चाहिए। ये चाहिए कि नहीं चाहिए बच्चों? चाहिए कि नहीं चाहिए? यस सर, बिल्कुल चाहिए। तो स्वाभाविक तौर पे ऑब्वियस सी बात है, यहां पे क्या हो जाएगा कि यहां पे आप समझने की कोशिश कीजिए, the scope is what that we need to have what the assurance engagement records हम लोग उनके लेंगे, हम लोग उनके अश्योरेंस एंगेजमेंट रिकॉर्ड्स को हम लोग देखेंगे, बराबर के नहीं? और वो engagement records then they will be subjected to what review, इनको चेक करेंगे हम लोग। तो point number one, once the practice unit is selected, क्या हो जाएगा, उसके assurance engagement records will be subject to what review. एकदम सिंपल सी बात है। और इसमें रिव्यूअर क्या देखेगा दोस्त, इसमें रिव्यूअर क्या देखेगा, तो ये इसमें कवर करेगा यही सारी बातें, यही जो ऊपर दिया गया ना, यही सारी बातें तो वो कवर करेगा। मतलब आप पूछेंगे सर क्या कवर करेगा, मैं बताता हूं आपको। सबसे पहले वो देखेगा कि भाई कंप्लायंस हुआ है क्या नहीं, विथ कंप्लायंस विथ वही अपना professional, technical, professional, ethical and technical standards, ये कंप्लाई हो रहा कि नहीं हो रहा, ये देखेगा वो। फिर उसके बाद सेकंड, आपके पास सिस्टम्स इन प्लेस है या नहीं है, systems for quality assurance services, systems for quality assurance services. देखो सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप जाना एकदम सिंपल है। हम लोग क्या करने वाले हैं, अपने एंगेजमेंट रिकॉर्ड्स को देखेंगे। एंगेजमेंट रिकॉर्ड्स जैसे ही हाथ में आ गए, चलिए अब अपने को आगे बढ़ना है और वो एंगेजमेंट बराबर से परफॉर्म किया कि नहीं किया वो देखना है। उसके लिए हम देखेंगे सबसे पहले क्या कि compliance with professional, ethical and technical standards हुआ है या नहीं हुआ है। Point number one very simple.
पॉइंट नंबर टू क्या कहता है, professional ethical and technical standards के साथ साथ वो क्वालिटी अश्योरेंस सर्विसेज देने के लिए आपके पास प्रॉपर सिस्टम है या नहीं है। सिंपल सी बात है। अब आपके पास इस सिस्टम के साथ साथ आप समझने की कोशिश कीजिए, क्या आप आपके स्टाफ को ये काम करने के लिए ट्रेनिंग वगैरह देते हो क्या नहीं देते हो? बराबर ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है नहीं होता है? आप उनका अटेंडेंस, उनके वर्क डायरीज, ये सब मेंटेन करते हो या नहीं करते हो? ये भी तो आपको देखना बहुत जरूरी है। फिर उसके बाद साथ ही साथ आप समझने की कोशिश कीजिए, next we talk about is कि आपने compliance with, compliance with directions, compliance with directions of council of ICAI, बराबर के नहीं, वो आपने फुलफिल किए कि नहीं किए? मतलब अब काउंसिल क्या डायरेक्शंस देगा कि भाई आपने फीस कितनी चार्ज करनी है, कितने नंबर ऑफ ऑडिट्स आपने लेने हैं, बराबर के नहीं, आप अश्योरेंस एंगेजमेंट जो आप लेते हो तो उसका रजिस्टर आप मेंटेन करते हुए नहीं करते हो वो। एंड फिर लास्ट में हम लोग क्या कहते हैं कि भाई there should be what, quality of reporting. समझ रहे बात को? क्वालिटी ऑफ रिपोर्टिंग मतलब आप जो आपके ओपिनियंस दे रहे हो वो भी एकदम जोरदार होने चाहिए। तो क्या चाहिए हमको? क्वालिटी ऑफ रिपोर्टिंग भी होना बहुत जरूरी है। सो माय डियर फ्रेंड्स, हम लोग क्या कह रहे हैं यहाँ पे कि अपना ऑब्जेक्टिव सिंपल है, उस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए अपना स्कोप क्या है? तो सिंपल सी बात है, अपना स्कोप क्या है? नंबर वन, जैसे ही अब वो पीयर रिव्यूअर, उसका स्कोप क्या रहेगा, आएगा एंगेजमेंट रिकॉर्ड चल लेके आ, अब उसमें वो देखेगा, प्लस पूरे ऑडिट में वो देखेगा कि बाबा क्या आपने प्रोफेशनल एथिकल टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स को आपने पूरा किया या नहीं किया। नंबर टू, क्या आपने आपके स्टाफ को ट्रेनिंग दी या नहीं दी। नंबर थ्री, क्या आपके पास प्रॉपर सिस्टम्स इन प्लेस है क्या वो क्वालिटी अश्योरेंस सर्विसेज देने के लिए। एंड लास्ट में उसके बाद क्या आपने काउंसिल के जो डायरेक्शन है उसको आपने पूरा किया क्या। ये सब पूरा करने के बाद आपकी जो रिपोर्टिंग की जो क्वालिटी है वो हम लोग देखेंगे। आई बात समझ में आपको? सो, ये ऐसी बातें हैं यहाँ पे। सो, आइए देखते हैं दोस्तों क्या लिखा हुआ है यहाँ पे। सो, यहाँ पे स्कोप ऑफ Peer Review क्या लिखा है यहाँ पे, scope of peer review. The peer review shall apply to all assurance services provided by practicing unit. सारे assurance services जो आप प्रोवाइड करोगे बराबर उसको एप्लीकेबल होगा, बराबर। सो, उसके बाद आप समझो कि once the practice unit is selected, उनके एंगेजमेंट रिकॉर्ड्स चेक करेंगे हम लोग, क्या-क्या कवर करेंगे, वही घिसी-पिटी बात है, compliance with professional ethical technical standards, quality of reporting, systems and procedures for carrying out assurance services, training programs to the staff and compliance with the directions और guidelines given by the council. Simple, कितना आसान सा चैप्टर है सर।
फिर उसके बाद यहाँ पे प्रोफेशनल एथिकल टेक्निकल स्टैंडर्ड्स में क्या-क्या आता है उसकी बात होती है। यहाँ पे प्रोफेशनल, एथिकल और टेक्निकल स्टैंडर्ड्स में क्या-क्या बातें आती है यहाँ पे उसके बारे में चर्चा हो रही है। सो क्या-क्या होता है उसके बारे में। सो हम बात कर रहे हैं, इसके अंदर आएंगे accounting standards, accounting standards by ICAI under 133, Indian accounting standards under 133, दूसरे दूसरे स्टैंडर्ड्स जो है, preparation and presentation of financial statements वो स्टैंडर्ड आएंगे, वेरियस रेलेवेंट स्टैचुएट रेगुलेशंस है वो कवर करेंगे। तो दोस्तों ये सारी बातें जो है, ये सारी बातें आती है किसके अंदर, अपने प्रोफेशनल, एथिकल और टेक्निकल स्टैंडर्ड्स के अंदर। सिंपल सी बात, बोलो यस और no, any, any difficulty till कुछ भी, कुछ भी क्वेरी है यहां तक, बिल्कुल भी सिंपल है। अब आप समझने की कोशिश करना, ये आपके लिए एमसीक्यू में बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको रीड करके जरूर जाना। Which of the following things are not included, which of the following things are not included, not included in the assurance services. Assurance services में क्या-क्या नहीं आता है उसके बारे में यहाँ पे बात हो रही है। मतलब आप कंसल्टेंसी दे रहे हो, टैक्स अथॉरिटीज के सामने आप रिप्रेजेंट कर रहे हो, आप इनकम टैक्स, अ, रिटर्न फाइल करके दे रहे हो, आप आपका ओपिनियन दे रहे हो, एक्सपर्ट ओपिनियन ऑन फैक्ट्स और एनीथिंग, उसका इंटरप्रिटेशन करके दे रहे हो, तो आप समझने की कोशिश करो उसमें आप किसी का भरोसा, कॉन्फिडेंस आप नहीं बढ़ा रहे हो। समझ रहे बात को? जिसमें अपन अपना ओपिनियन देते हैं ना, बराबर एग्जामिनेशन करके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे जब ओपिनियन देते हैं ना दोस्त, उसको अपन कहते हैं as what the assurance engagement. तो आप कंसल्टेंसी दे रहे हो, आप उनके इनकम टैक्स रिटर्न्स बना रहे हो, आप विटनेस के तौर पे एक्ट कर रहे हो, बॉस ये सारी चीजें आपके अश्योरेंस सर्विसेज में नहीं आएगी। तो अश्योरेंस मतलब आप समझने की कोशिश करो, ऑडिट सर्विसेज, अटेस्टेशन सर्विसेज, जो भी ऑडिट का काम किया आपने वो सारी बातें इसके अंदर आएगी। क्लियर है एकदम? Very good. सो ये आपने डेफिनेटली, डेफिनेटली आपने इसको रीड करके जाना है। आपके लिए ये एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्त बहुत इंपॉर्टेंट है। केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यू वगैरह भी अगर होगा ना तो भी आपको इसका पढ़ना बहुत जरूरी है। ओके, डन है एकदम, यस। सो दोस्तों अभी तक अपन कहां तक पहुंचे, अभी अपन कहां तक पहुंचे? तो सर बेसिक काम था अपना, पीयर क्या है, रिव्यू क्या है, Peer Review ये क्यों आया, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, उसका स्कोप क्या है, ये सारी बातें अपन ने देख ली। सही बात है, बोलो पक्का? यस। अब अपन क्या करेंगे दोस्तों, अब अपन एक एक चीज को पूरा अभी डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब अपना चैप्टर अभी शुरू होता है। बेसिक अपना पढ़ने के बाद, बेसिक अपने को समझने के बाद, now it is time that we go ahead and we develop this chapter now in this three parts. इन तीन हिस्सों में अपने को क्या करना है दोस्त, इन तीन हिस्सों में अपने को ये चैप्टर को अब उठाना है। ओके, क्लियर है एकदम बात? बोलो यस और नो? यस। तो अभी Peer Review किसका होगा आप बताइएगा प्लीज, आपको बोलना पड़ेगा बेटा ये Peer Review किसका होगा? सर किसका होगा क्या, एकदम सिंपल सी बात है सर, Peer Review होगा किसका?
प्रैक्टिस यूनिट का, जो क्या कर रही है, अश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है। एकदम क्लियर है, परफेक्ट है। सो अब मेरे बच्चों आप समझो बात को यहां से, ठीक है, इसको जरा दूर रखते हैं। और अब यहां पे अब आप फोकस करना एकदम अच्छे से। इसके अंदर है ना प्रैक्टिस यूनिट जो सिलेक्ट होता है दोस्तों, इसके है ना दो लेवल्स होते हैं। पहले मॉड्यूल में तीन लेवल्स हुआ करते थे, अब दो है, और तीसरा बोला है कि जो अपने आप में आप सिलेक्ट कर लोगे, आईसीआई वगैरह सिलेक्ट कर लेगी वो। सो अब अपने को क्या दिखता है यहाँ पे, देयर इज लेवल वन, कितने लेवल है, there is level one and there is what level two. So अपने जो प्रैक्टिसिंग यूनिट है जो अश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड करता है दोस्त, तो उसके दो लेवल में उनको बांटा गया है। कितने लेवल्स में बांटा गया है? दो लेवल में उनको बांटा गया, एक लेवल वन और एक दूसरा लेवल टू। सिंपल है एकदम, यस। अब लेवल वन और लेवल टू ये सर ऐसा क्यों आया है? अब आप समझने की कोशिश कीजिए, तीन साल में एक बार इनका Peer Review तो होगा, चार साल में एक बार, फोर इयर्स, चार साल में एक बार इनका Peer Review होगा। तो अब आप समझने की कोशिश करो, जो प्रैक्टिस यूनिट्स है उनको दो हिस्सों में बांटा गया है, लेवल वन और लेवल टू। और अब आप पूछेंगे कि सर इनको इस दो लेवल में क्यों बांटा गया है, ऐसा क्या रीजन है, क्या ऐसा, ऐसा क्या हुआ सर कि जिसके वजह से हम क्या कर रहे हैं, इनको दो लेवल में अपन बांट रहे हैं। तो भाई बात एकदम सिंपल है, बात एकदम सिंपल है। वो क्या बात है कि जो लेवल वन में आते हैं ना, आप समझो बात को, जो लेवल वन में आते हैं उनका कम से कम तीन साल में एक बार Peer Review होगा। मैं जो बोल रहा हूं वो ध्यान से सुनिएगा। लेवल वन में जो आते हैं उनका तीन साल में कम से कम एक बार उनका Peer Review होगा, और जो लेवल टू में आते हैं उनका चार साल में कम से कम एक बार Peer Review होगा। क्लियर है एकदम बात, परफेक्ट है एकदम, yes, very good, done, simple. फिर उसके बाद अपन आगे बढ़ते हैं यहां से, चलिए अपन यहां से आगे बढ़ते हैं। लेवल वन में अब कौन से कौन से प्रैक्टिस यूनिट्स लेवल वन में आते हैं उसकी चर्चा करते हैं। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत धांसू चीज है ये। लेवल वन में बेटा, लेवल वन में कौन से कौन से प्रैक्टिस यूनिट्स आते हैं उसकी चर्चा करते हैं अभी। अब आप ध्यान से सुनना, इसका कैसा फंडा है। ये जो है ये एक प्रैक्टिस यूनिट है, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, एकदम सिंपल। ये जो है ना दोस्तों, ये एक प्रैक्टिस यूनिट है। अगर इस प्रैक्टिस यूनिट में अगर नीचे दिए हुए क्लाइंट्स आपको दिखते हैं, हाँ, अगर ये प्रैक्टिस यूनिट में आपको ये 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 क्लाइंट्स, अगर ये प्रैक्टिसिंग यूनिट के पास, ये सीए फर्म के पास अगर आपको ये ये क्लाइंट्स दिखते हैं, अगर उनके पास ये क्लाइंट्स है, यस माय डियर फ्रेंड्स, तब जाके वो जो चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म है वो क्लासिफाई होगी under what the level 1 organisation. जमा क्या आपको समझ में आया क्या आपको? That is very important. पहले थीम समझो, थीम समझो पहले। Before we proceed first it is important that you understand the basic theme कि मैं पढ़ क्या रहा हूं। देखो मुझे पता है कि प्रैक्टिस यूनिट का Peer Review होता है। प्रैक्टिस यूनिट को दो हिस्सों में बांटा है, लेवल 1 और लेवल 2। लेवल 1 में जो आते हैं उनका 3 साल में एक बार Peer Review होगा, लेवल 2 में जो आते हैं उनका 4 साल में एक बार Peer Review होगा। बट अब सवाल यह है कि सर कौन से चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म्स लेवल 1 में आएंगे? तो वो चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म्स लेवल 1 में आएंगे जिनके पास नीचे दिए गए लिस्ट में अगर उनका ऑडिट उसके पास है तो। समझ में आई क्या बात? मजा आ गया, मजा आ गया। तो कौन कौन है, तो कौन है? सो सबसे पहले अपन बात करते हैं अबाउट what. जैसे इसके अंदर फर्स्ट अपन बात करते हैं, अगर आपके पास सेंट्रल स्टैट्यूटरी ऑडिट्स अगर है तो क्या बोल रहा हूं मैं, अगर आपके पास सेंट्रल स्टैट्यूटरी ऑडिट, सेंट्रल मतलब मेन, बराबर के नहीं, मतलब पूरे ग्रुप का सेंट्रल, मतलब जैसे अब जैसे फॉर एग्जांपल बैंक्स है, सो बैंक्स के बहुत सारे ब्रांचेस होते हैं, ब्रांचेस होते हैं, तो इनका अलग-अलग ऑडिटर होता है, बट इस बैंक का एज अ होल कोई ना कोई तो भी ऑडिट रिपोर्ट देता होगा ना, तो इसको अपन कहते हैं ये कौन है, सेंट्रल ऑडिटर है, ये ब्रांच ऑडिटर है। आप समझ रहे बात को? तो अपन बात कर रहे हैं किसकी, so we are talking about what is the central auditor. अपन किसकी बात कर रहे हैं दोस्त? अपन बात कर रहे हैं about what the central auditor, that is very important. तो मतलब आप है ना, मतलब आपके पास एकदम बहुत ही जोरदार, बहुत बाप क्लाइंट्स है, मतलब एकदम नेक्स्ट लेवल क्लाइंट्स है आपके पास, एकदम सुपर अमेजिंग, ऐसी बात हो रही है यहाँ। So if you are carrying out the central statutory audit of, किसकी किसकी बात करेंगे, एकदम आराम से ध्यान से मन लगा के सुनिएगा। So we talk about central और स्टेट, ध्यान से सुनना, सेंट्रल और स्टेट पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स।
सेंट्रल और स्टेट पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, बराबर। फिर उसके बाद सेंट्रल कोऑपरेटिव सोसाइटीज, बराबर। फिर उसके बाद बैंक्स, और इन बैंक्स में कौन सी बैंक्स हैं, तो इसके अंदर आपके पास चाहे वो पब्लिक हो, प्राइवेट हो, फॉरेन हो, कोऑपरेटिव हो, बराबर के कोई भी बैंक हो, तो आपको इनका ऑडिट मिल जाएगा। अगर आपको इनका ऑडिट मिल जाता है तो आप आते हो कहां पे, लेवल वन में। मतलब आप पहले तो इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया क्या है, that you are the central statutory auditors of what, important क्या क्या है यहां पे, of this public sector undertakings, of this cooperative societies and of these banks. मतलब अगर आप इनके सेंट्रल स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स हो बॉस, अगर आप इनके सेंट्रल स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स हो तो आपको लेवल वन में आ जाएगा, आप लेवल वन में आ जाएंगे, ठीक है। बैंक्स के साथ साथ यहां पे बात करते हैं about what public financial institutions and we talk about what is the insurance companies, insurance companies, ठीक है ना। बट इंपॉर्टेंट क्या है, आप इनके सेंट्रल स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स होने बहुत जरूरी है। क्लियर है एकदम? बोलो यस और नो, परफेक्ट एकदम जी सर। इसके साथ साथ सेंट्रल के साथ साथ अगर आप सिर्फ और सिर्फ स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स भी हो, स्टैट्यूटरी ऑडिट ऑफ, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना, स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स ऑफ किसका, asset management companies, mutual funds, इनके अगर आप स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स हो, पब्लिक इंटरेस्ट एट लार्ज है, आप समझो बात को, लॉजिक समझो। एक तो आप सेंट्रल ऑडिटर्स हो, मतलब पब्लिक का वेस्टेड इंटरेस्ट बहुत ज्यादा है, पॉइंट नंबर वन। अगर आप सेंट्रल नहीं बट आप सिर्फ स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स हो, बट किसके, एसेट मैनेजमेंट कंपनीज के, म्यूचुअल फंड्स के, भाई पब्लिक का वेस्टेड इंटरेस्ट बहुत ज्यादा है, पब्लिक बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है इसके अंदर, आप समझ रहे बात को। तो बॉस क्या हो जाएगा, आप लेवल वन में क्लासिफाई हो जाओगे, बराबर के नहीं। फिर उसके बाद, उसके बाद आपके कंपनी के इक्विटी और डेट अगर लिस्टेड है, आप समझने की कोशिश करना, लिस्टेड है, लिस्टेड का फर्क नहीं पड़ता, इंडिया में हो या अब्रॉड में हो, फर्क नहीं पड़ता है भाई, आपको ले लेंगे, क्योंकि वापस से वेस्टेड इंटरेस्ट बहुत ज्यादा है ना, पब्लिक एट लार्ज बहुत इन्वॉल्व है ना मालिक, समझ रहे बात को। सो सेकंड पॉइंट क्या बोला कि अगर आपका इक्विटी या आपका डेट अगर वो लिस्टेड है स्टॉक एक्सचेंज पे, चाहे फिर इंडिया में हो या बाहर हो, नहीं फर्क पड़ता। आई बात समझ में आपको? उसके बाद हम बात कर रहे हैं किसकी, अगर आप स्टैट्यूटरी ऑडिट कर रहे हो, any body corporate including trust which are covered under public interest entities, मतलब क्या है, public interest, public interest entities, जो मैं अभी आपको, इसका लॉजिक वही है, मतलब जिसमें पब्लिक एट लार्ज का बहुत ज्यादा वेस्टेड इंटरेस्ट है, जैसे अपन कहते हैं ना इंश्योरेंस कंपनीज बोल लो, बराबर, फिर उसके बाद, अ, अपन बैंक्स बोल लो, तो इसके अंदर ये क्या है, पब्लिक का इंटरेस्ट बहुत ज्यादा है। आप समझो बात को, इसमें क्या है बच्चा, पब्लिक का इंटरेस्ट बहुत ज्यादा है, सिंपल सी बात है। सो ये पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटीज का अगर आप स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स हो, इनके अगर आप स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स हो, तो आप समझो बात को, इसका अगर आप ऑडिट कर रहे हो तो आप लेवल वन में क्लासिफाई हो जाओगे। मेरे दोस्तों, this is the new introduction in this list. पहले ये नहीं था, पहले ये नहीं था पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटीज, ये अभी अभी ताजा ताजा आया है, बराबर क्या, ये अभी इस नए स्टेटमेंट में इसको ऐड किया है, बाकी जो है वो पहले से थे, आप समझो बात को, बाकी जो है वो पहले से थे, ये पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटीज ये अमेंडेड है, बराबर। मैं नोट कर लूं यहाँ पे आपके लिए, है ना। So this is what is the amendment over here. फिर उसके बाद भाई वो अपने घिसे पीटे हैं, बराबर। सो क्या कहते हैं, अगर आपने रेज्ड फंड्स, अगर आपने पैसा उठाया बैंक से, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, फ्रॉम बैंक्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, from banks and financial institutions, ठीक है, या तो आपने डोनेशंस आपको मिले हैं, बराबर, आपको डोनेशंस या कॉन्ट्रीब्यूशंस आपको मिले हैं, डोनेशंस बोलो या आपको कॉन्ट्रीब्यूशंस मिले हैं आपको, बराबर। अब आप समझने की कोशिश करो, अगर ये जो है आपने पैसा लिया है and it is greater than 50 CR, दोनों के लिए है, ये दोनों के लिए है, ओवर रुपीज 50 करोड़, चाहे आपने फंड्स रेज किए हैं या चाहे आपने डोनेशन या कंट्रीब्यूशन दिया है, but it is greater than 50 CR, तो मेरी बात समझने की कोशिश करना दोस्तों, क्या हो जाएगा, आप इसमें लेवल 1 में आ जाओगे। 50 करोड़ आप, 50 करोड़ आपको डोनेशन मिला है, 50 करोड़ का आपने बैंक से, आपने फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से आपने पैसा उठाया है, आप समझ रहे हैं मेरी बात को, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया ये। फिर उसके बाद ये list it goes on and on. Sir ये याद करना है, बिल्कुल याद करना है, बराबर। अगर आपका नेटवर्थ, नेटवर्थ कितना ग्रेटर देन 500 सीआर, 500 करोड़ से ज्यादा नेटवर्थ है आपका, मतलब आपका जो क्लाइंट है जिसका आप स्टैट्यूटरी ऑडिट कर रहे हो, अगर उसका नेटवर्थ अगर साहब 500 करोड़ के ऊपर है ना दोस्त, फिर तो क्या है भाई, बोलना ही नहीं कुछ भी, बराबर। फिर उसके बाद आप समझने की कोशिश करना, statutory audit of entities having net worth more than 250 crore at any time during the period under review, मतलब कोई भी पीरियड अंडर रिव्यू है, बराबर, सो जिसका नेटवर्थ ग्रेटर देन 250 सीआर, ये भी आता है, ये अमेंडेड है वापस से, at any time during the period under review. ध्यान से पढ़ना है इसको, जो मैं स्क्रीन पे दिखाता हूं आपको, जो हम लोग पढ़ रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं लेवल 1 में कौन-कौन आता है, जिसका सेंट्रल स्टैट्यूटरी ऑडिट का लिस्ट अपन ने पढ़ लिया है। स्टैट्यूटरी ऑडिट की बात हो रही है, जिसके अंदर अगर आप देखोगे तो वो क्या कहता है, statutory audit of entities having net worth of more than 250 crore at any time during the period under review. मतलब जब आप रिव्यू कर रहे हो, मेरा रिव्यू हो रहा है, बराबर, और मेरे पास अगर कोई भी एंटिटी है जिसका मैं स्टैट्यूटरी ऑडिट कर रहा हूं और उसका नेटवर्थ 250 सीआर से ज्यादा है at any point of time, वो भी इंक्लूड हो जाएगा, मेरे को क्लासिफाई कर देंगे लेवल 1 में। आई बात समझ में आपको। फिर उसके बाद funded by central government greater than 50 crore, इसको थोड़ा नीचे खिसकाते हैं, इसको हटाते हैं एंड फिर यहां लिखते हैं funded by, funded by whom, central और स्टेट गवर्नमेंट, कोई भी स्कीम के माध्यम से, बाय सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट।
तो इन तीनों के लिए ग्रेटर देन 50 सीआर का लिमिट है। आई बात समझ में आपको? बोलो यस और नो। यस, सिंपल सी बात है, परफेक्ट है एकदम। फिर उसके बाद बच्चा इसके अंदर आता है अपने NBFC, non banking financial companies. फिर उसके बाद आता है अपने रीजनल रूरल बैंक्स, करेक्ट है, central statutory audit of regional rural banks. तो अपन ये एनबीएफसी ये भी अमेंडेड है, ध्यान देना, एनबीएफसी अमेंडेड है। फिर central statutory auditors of regional rural banks, तो यहाँ पे आरआरबी भी डाल देते हैं अपन, ये अमेंडेड है पार्ट, ठीक है। फिर उसके बाद इन लोगों का ऊपर जो भी है ना, इसका पेरेंट, सब्सिडरी, एसोसिएट, जेवी सबका अगर आप करते होंगे, पेरेंट, सब्सिडरी, एसोसिएट और जॉइंट वेंचर, अगर इनके कोई भी पेरेंट, सब्सिडरी, एसोसिएट या जॉइंट वेंचर इनका किसी का भी आप काम करते रहेंगे ना, तो भी आप कहाँ आ जाओगे, लेवल वन में आ जाओगे। ऐसे छोटे-छोटे अमेंडमेंट्स हैं। इसके लिए अपन ने क्या सोचा कि दोस्त अपन क्या कर लेते हैं, अपन है ना इसको पूरा ही चैप्टर अपन पढ़ लेते हैं। सो जो बॉक्स में है they are what amended, ऐसा रखते हैं इसको। जो बॉक्स में है ना उसको अमेंडमेंट है, ये भी अमेंडमेंट है, ये बेस्ट है सर, एकदम मजा आ गया सर। हम्म, ओके। सो ये जो है my dear friends, ये लेवल वन की लिस्ट है, सिंपल सी बात है एकदम, ये लेवल वन की लिस्ट है। बताओ मुझे इसमें कुछ भी आपको क्वेरी नहीं होगी, बराबर, सिंपल सी बात है, बेस्ट है। सो ये हो गया अपना कौन सा कि सर लेवल वन में कौन से कौन से एंटिटीज को यहाँ पे हम लोग लेते हैं। जब लेवल वन में जो भी एंटिटी आता है दोस्तों, लेवल वन में जो भी एंटिटी आता है, सो उनका वंस इन थ्री इयर्स क्या हो जाता है, Peer Review हो जाता है। लेवल वन में जो भी आता है उनका once in three year Peer Review हो जाता है। परफेक्ट एकदम, यस ओके। फिर उसके बाद अब चर्चा करेंगे किसके बारे में दोस्तों, लेवल टू के बारे में। लेवल वन I believe आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर होगा। Now we go ahead and talk about what is the level two. अब लेवल टू में क्या है दोस्तों, सिंपल सी बात है, वही वापस से यही आपका जो प्रैक्टिस यूनिट है, बराबर, यही आपका प्रैक्टिस यूनिट है। अगर ये प्रैक्टिस यूनिट ये ये क्लाइंट्स उसके पास अगर होंगे, बराबर के नहीं, अगर प्रैक्टिस यूनिट के पास ये सारे क्लाइंट्स होंगे तो सिंपल सी बात है बॉस, उनको लेवल टू में क्लासिफाई कर दिया जाएगा। सो अब क्या कहते हैं अपन, ध्यान से सुनना, पॉइंट नंबर वन, बहुत सुन के मजा आएगा आपको, इजी है क्योंकि ट्राई करते हैं यहाँ पे अपन एक लाइन ड्रॉ करें। हम्म, सो यहाँ पे क्या क्या आता है आप समझने की कोशिश करो। आप स्टैट्यूटरी ऑडिट करो, इंटरनल ऑडिट करो, टैक्स ऑडिट करो, आप सिस्टम्स ऑडिट करो, बराबर, डिपार्टमेंटल रिव्यू करो, कोई भी, कोई भी टाइप का करो, ब्रांचेस का, ऑफिसेस का, किसी का भी। मतलब अब यहाँ पे सेंट्रल नहीं बोल रहा है, और स्टैट्यूटरी ऑब्वियसली बात है जो पहले के हो गए हैं वो तो आएगा नहीं यहाँ पे, है ना। तो अगर आप इनका स्टैट्यूटरी, इंटरनल, कॉन्करेंट, कॉन्करेंट भी बैंक्स का होता है ना concurrent audit, so internal, concurrent, systems, कोई भी, कोई भी ऑडिट कर रहे हो तो वो सब यहाँ पे आ जाएगा। सो क्या क्या है इसके अंदर आओ समझते हैं। सो इसके अंदर क्या है, सबसे पहले लिख देता हूँ पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, बराबर। फिर उसके बाद बैंक्स की बात करते हैं। अब देखना यहाँ पे बैंक्स था, यहाँ पे भी बैंक्स है, बट यहाँ पे बैंक में क्या था, सेंट्रल स्टैट्यूटरी ऑडिट था, और यहाँ पे सिर्फ स्टैट्यूटरी ऑडिट है। अब बात समझना दोस्तों, ठीक है ना, इमोशनल मत होना। तो बैंक्स की बात करेंगे तो बैंक्स में यहाँ पे फिर से आएगा कौन सा अपना, बोलते जाओ, पब्लिक प्राइवेट, बराबर के नहीं, साथ ही साथ क्या आ जाएगा, फॉरेन, बराबर। फिर और क्या आ जाएगा, कोऑपरेटिव। आई बात समझ में आपको? So public, private, foreign, cooperative, regional rural banks, ये सब आ जाएगा यहाँ पे, रीजनल रूरल बैंक्स, बराबर। फिर उसके बाद यहाँ पे अब आप समझने की कोशिश करना, एकदम सिंपल सी बात है, सिंपल है यहाँ तक, कोई क्वेरी आपको ना? यस। फिर उसके बाद अपन आगे बढ़ते हैं, यहाँ से यहाँ तक आपका हो गया। फिर उसके बाद इधर अपन ऐड करेंगे एक ये एनबीएफसी सेंट्रल स्टैट्यूटरी ऑडिट, और यहाँ पे दोस्त अपन रखेंगे NBFC statutory audit of NBFCs, बराबर। फिर उसके बाद जिनका नेटवर्थ है greater than पांच करोड़, आप कितना बोला, सिर्फ पांच करोड़, या जो टर्नओवर है it is greater than fifty crore during the period under review. So net worth पांच करोड़ पचास करोड़, नेटवर्थ पचास करोड़, सॉरी हाँ क्या बोल रहा हूं, net worth five crore and annual turnover fifty crore का, बराबर। ये हो गया सिंपल सी बात एकदम। फिर उसके बाद आप कितने यूडिन जनरेट करते हो, एक स्पेसिफाइड नंबर यूडिन जब इंस्टीट्यूट नोटिफाई करेगा उसके हिसाब से आपकी फर्म लेवल टू में क्लासिफाई हो जाएगी। यूडिन आप समझते हो ना, यूनिक डॉक्यूमेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर, जो भी आप सर्टिफिकेट्स वगैरह अटेस्टेशन वगैरह करते हो तो उसके लिए आपको यूडिन जनरेट करना पड़ता है। So based on the number of UDINs you generate आपकी फर्म Peer Review के अंदर आ जाएगी। आई बात समझ में आपको? फिर उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या कहते हैं, लास्ट पॉइंट, लास्ट मतलब ऐसे बहुत है और ऐसा ध्यान देना। अब इसके अंदर क्या कहता है, यूडिन के बाद statutory audit of entities which have raised funds from public or banks or financial institutions of more than 25 crores but less than 50 crores during the period under review. देखो ग्रेटर देन 50 सीआर होता था, ग्रेटर देन 50 सीआर होता था तो वो लेवल वन में जाता था, बट 25 करोड़ बट 50 करोड़ से कम है तो ये आ गया लेवल टू के अंदर, बराबर के नहीं? आई बात समझ में आपको? यस। तो यहां पे अब आप समझो, raised funds from banks और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कितना, greater than 25 crore but less than 50 crore. आई बात समझ में आपको? Greater than 25 crore but less than 50 crore, done. So मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, ये बात हो गई अपनी किसके बारे में। So this is the discussion which we had in respect of which entities are to be covered under level 1 and which entities are to be covered under what level 2. एकदम ही सिंपल सा डिस्कशन था ये, ठीक है। सो आई बिलीव आपको यहां तक कोई भी कुछ भी क्वेरी नहीं है। इसके अंदर अब एक क्या बात होती है, अब आप समझने की कोशिश करो। ऑडिटी may apply to और बहुत सिंपल सी बात है। क्या बोल रहे हैं अपन? जो क्लाइंट है ना, <laughs> अपना जो क्लाइंट है ना, अपना क्लाइंट बोल सकता है Peer Review Board को मेरे सीए का Peer Review करवा दो, या तो अपन खुद कभी-कभी यार मेरा कोई Peer Review करा ही नहीं रहा है, मेरे को समझ में नहीं आ रहा कि मेरे ऑर्गेनाइजेशन में सब सही चल रहा है कि नहीं चल रहा, तो मैं खुद इंस्टीट्यूट को बोलेगा, मैं खुद Peer Review Board को बोलेगा यार मेरा करवा दो यार प्लीज। तो उस केस में विद इन 30 डेज के टाइम स्पैन में आईसीएआई आपको पीयर रिव्यूअर अपॉइंट करके, मतलब peer review board peer review appoint करके आपका Peer Review शुरुआत हो जाएगी। बोलो बॉस, यहां तक कोई दिक्कत है आपको? सो 30 दिन के अंदर आपका हो सकता है। और स्पेशल रिव्यू केस भी आ सकता है यहाँ पे। इंपॉर्टेंट क्या है, स्पेशल रिव्यू केस भी आ सकता है। स्पेशल रिव्यू केस मतलब अगर कोई भी, अ, आईसीएआई का सेक्रेटरी, कोई भी दूसरा कमेटी मेंबर, डिसिप्लिनरी कमेटी का मेंबर, अगर वो बोलता है कि नहीं ये प्रैक्टिस यूनिट का Peer Review करा दो यार, तो हो सकता है। तो स्पेशल रिव्यू केस भी हो सकता है। डन हो गया। सो एक बार गो थ्रू कर लेते हैं अपन यहां से। तो ये सारा लिस्ट लेवल 2 का अपन ने पढ़ लिया। Any practice unit not selected may apply voluntarily. Auditee client may also ask for the peer review, तो 30 डेज, 30 डेज में हो जाएगा। स्पेशल रिव्यू केस अगर आईसीएआई का कोई भी secretary, committee member, institute including disciplinary directorate बोलता है तो वो स्पेशल रिव्यू हो सकता है, उसका कोई दिक्कत नहीं है इसमें। फिर लेवल 2 में जो आते हैं उनका वंस इन 4 ईयर हो जाता है, बराबर, या बोर्ड अगर डिसाइड करे तो शॉर्टर इंटरवल पे भी हो सकता है। सो I believe यहां तक आपको कोई भी कुछ भी दिक्कत नहीं है। तो काम एकदम सिंपल था, यहाँ पे बोलना पड़ेगा आपको, एकदम ही, एकदम ही सिंपल सी बातें थी। So no tension at all, very good, perfect है एकदम। सो अब मैंने आपको जैसे बताया कि स्टेप बाय स्टेप अपने को आगे बढ़ना है। So the first thing what we done, we have completed is कि Peer Review में प्रैक्टिस यूनिट कैसे, कौन, कब, कहां, मतलब कौन क्लासिफाई होता है प्रैक्टिस यूनिट में, कौन कौन लोग आते हैं जिनका Peer Review हो सकता है करके, जिनका Peer Review हो सकता है करके। तो ये लोग आते हैं किसके अंदर दोस्तों, ये लोग आते हैं under what, under where, the practice unit. Perfect है एकदम। अब चर्चा करेंगे किसके बारे में, अब बातचीत होगी Peer Review Board के बारे में। सिंपल सी बात है एकदम, Peer Review Board के बारे में।
पढ़ना है ना अभी Peer Review Board के बारे में? हम्म, चलो एक काम करते हैं, Peer Review Board और जो रिव्यूअर है इसका जो पूरा पूरा एक सिंपल पूरा जो एक कनेक्शन है ये हम लोग कल पढ़ेंगे। मतलब जो यूट्यूब पे देख रहे हैं वो सेकंड पार्ट में देखेंगे इसको, ठीक है ना। तो आज ये फर्स्ट पार्ट आप इतना अच्छे से देख लो, इसका पूरा पूरा आप नोटिंग भी कर लो, ठीक है ना, अच्छे से नोटिंग भी कर लेना, या तो आपको इसका स्क्रीनशॉट निकालना है तो स्क्रीनशॉट निकाल लेना। मैं एक सेकंड के लिए हट जाता हूं। ओके, अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो एकदम अच्छे से, बराबर। फिर आप जूम करके इसको नोट डाउन कर लेना इसको अच्छे से एकदम, है ना, राइट। सो नेक्स्ट पार्ट में, इसका पार्ट टू में हम लोग मिलेंगे और डिस्कस करेंगे किसके बारे में, about Peer Review Board and reviewers. और ध्यान में रखना, Peer Review Board और पीयर रिव्यूअर के अंदर बहुत सारे अमेंडमेंट्स है, बहुत सारे अमेंडमेंट्स है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो जरूर लाइक बटन दबाना, इसको शेयर करना और प्लीज HARSHAD JAJU इस चैनल को आपने सब्सक्राइब करना भी है, है ना। Thank you very much guys, love you, take care, bye bye.